Hello guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, forest gard model paper आठ है आज का, जिसमें मैंने इंक्लूड किए हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। कुछ प्रश्न आपको इसमें मिलेंगे यूके कांस्टेबल की जो भर्ती हुई थी वहां से मैंने लिए हैं कुछ क्वेश्चन, और उत्तराखंड के कुछ यूनिक क्वेश्चन आपको आज इस मॉडल पेपर में मिलने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें फ्रेंड्स, और देखिए किसी भी प्रश्न में अगर त्रुटि हो तो ज़रूर कमेंट करके बताएं ताकि नेक्स्ट पार्ट में मैं इसका करेक्शन कर सकूँ। तो पहला क्वेश्चन है आज के इस मॉडल पेपर का कि गोलमेज सम्मेलन कहाँ आयोजित किए गए थे। तो देखिए गोलमेज सम्मेलन ये सभी आयोजित हुए थे लंदन में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। गोलमेज सम्मेलन के बारे में मैंने आपको गांधीवाद वाली वीडियो में अच्छे से बताया है, देखना चाहेंगे अगर आप तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा उसका। अगला देखिए, निम्न में लाल, पाल एवं बाल से किसका संबंध नहीं है। तो देखिए लाल, पाल और बाल ये तीनों ही गरम दल के नेता माने जाते थे। तो इसमें अगर ऑप्शंस को देखें हम तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसमें हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले लाल, पाल और बाल से संबंधित नहीं थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लाल से लाला लाजपत राय, पाल से बिपिन चंद्र पाल और बाल से हो गया बाल गंगाधर तिलक, ये तीनों ही गरम दल के नेता माने जाते थे। अगला देखिए, किस मुगल बादशाह ने हिंदुओं पर जजिया नामक कर लगाया था। तो कौन सा मुगल बादशाह था जो ऑप्शन में दिया गया है, इसका आंसर होगा औरंगजेब। जजिया कर को समाप्त किया था अकबर ने, लेकिन पुनः इसे आरंभ किया फिर से औरंगजेब ने, ठीक है, ऑप्शन सी होगा। अगला देखिए, भारत का वह पहला शासक कौन था जिसने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था। तो मोहम्मद गौरी को पराजित करने वाला पहला शासक था भारत का भीम द्वितीय, ठीक है। तो भीमो जो भीम द्वितीय था इन्होंने रोका था इसको राजस्थान के एरिया में मोहम्मद गौरी को। अगला देखिए, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था। तो अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला पहला व्यक्ति था James Prinsep, option D. Next देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो नहीं है वाला बताना है आपने। देखिए मैंने हड़प्पाकालीन जितने भी नगर और शहर हैं जो बसे थे उस समय स्थल थे, उसकी बढ़िया ट्रिक दी है। जैसे मैंने एक ट्रिक दिया है, मौसी काला घर हरा करके भाग लो या भोग लो। तो ये ट्रिक से आपको हड़प्पा के चार प्लेस याद हो जाते हैं कौन सी नदियों के किनारे हैं। तो अगर वो ट्रिक आपको याद है तो आप ये कर लेंगे, अगर नहीं याद है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा हड़प्पा के सभी स्थलों के निकट जो नदी थी कौन सी कौन सी थी उसकी ट्रिक है, बड़ी ज़बरदस्त है, एक बार देखिएगा अच्छे से याद हो जाएगी। तो अगर ध्यान से देखेंगे इस क्वेश्चन में तो ऑप्शन डी लोथल जो था, लोथल नहीं था सतलज के किनारे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ये लोथल जो था भोगवा नदी के किनारे था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इसका ऑप्शन हो गया डी, बाकी सभी सही सुमेलित हैं। अगला देखिए, निम्न में से चित्रकला के क्षेत्र में कौन प्रसिद्ध है। तो चित्रकला के क्षेत्र में इनमें से कौन प्रसिद्ध है, इसका आंसर हो जाएगा option D Raja Ravi Varma. Next देखिए, निम्न में से कौन सा स्थान कासदीकारी की चिकनकारी शैली के लिए प्रसिद्ध है। तो चिकनकारी शैली के लिए सबसे प्रसिद्ध जो प्लेस है वो है लखनऊ, ऑप्शन डी। अगला देखिए, थाल घाट, भोर घाट व पाल घाट दर्रे कहाँ पे स्थित है। तो देखिए थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट, ये मैंने आपको भारत का भूगोल एक वीडियो दी थी जिसमें मैंने आपको मालाबार तट, कोरोमंडल तट, ये सभी चीज़ें बताई थी। वहाँ पे मैंने आपको अच्छे से बताया था कि ये पश्चिमी घाट में स्थित दर्रे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो पीपल घाट दर्रा है वो अलग है, अभी इसमें इंक्लूड नहीं है वो, अगर पढ़ेंगे आप तो तब पता चलेगा कि पीपल घाट दर्रा जो है वो पश्चिमी घाट में नहीं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है। तो ये है सातवां स्थान है, ऑप्शन बी।
निम्न में से कौन कायांतरित चट्टान है? तो कायांतरित चट्टान कौन सी होगी इसमें से? ऑप्शन सी संगमरमर होगी, कायांतरित चट्टान है ये। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कौन सा नहीं है बताना है आपने, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए लेब्राडोर ठंडी है, सही है, अगुलहास गर्म है, सही है, क्यूरोसियो गर्म है, सही है, गल्फ स्ट्रीम भी गर्म है, ठीक है, इसने ठंडी दी है तो ये गलत हो गया, तो ऑप्शन डी हो गया, ये सुमेलित नहीं है क्योंकि गल्फ स्ट्रीम एक गर्म जलधारा है। अगला देखिए, सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा जो ग्रह है वो है बृहस्पति, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है देखिए, इकोमार्क किसी उत्पाद पर दिए गए इस प्रमाणन का चिन्ह होता है कि वह उत्पाद, तो इकोमार्क क्यों होता है, किसी भी जो प्रोडक्ट होता है वहाँ पे क्यों होता है? इसलिए क्योंकि वो प्रोडक्ट उसका जो आ, मिट्टी में ख़त्म होगा जब वो, तो वो पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल है। कहने का मतलब उस प्रोडक्ट की पैकिंग से या उस प्रोडक्ट से पर्यावरण पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला देखिए, उत्तर दक्षिण गलियारा परियोजना किन्हें आपस में जोड़ेगी? तो उत्तर दक्षिण जो गलियारा परियोजना है ये जोड़ेगी आपस में श्रीनगर को कन्याकुमारी से। श्रीनगर जो कि जम्मू कश्मीर में है और कन्याकुमारी है आपका लास्ट जो छोर है हमारा भारत का, ठीक है, तो वहाँ तक। अगला देखिए, नाबार्ड क्या है? तो नाबार्ड मैंने आपको बताया था, नाबार्ड एक बैंक है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नाबार्ड का मैंने आपको बताया था, फुल फॉर्म भी बताया था, National Agriculture and Rural Development Bank है ना, नाबार्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो फिर से नहीं है बताना है आपने सेवनटीन में। तो सेवनटीन में अगर ध्यान से देखेंगे, नीली क्रांति सही है, पीली भी सही है, भूरी भी सही है, लाल क्रांति गलत है गुलाब से, ठीक है, लाल क्रांति है मांस उत्पादन या टमाटर उत्पादन से। अगला देखिए, भारत में ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी बेरोजगारी सर्वाधिक पाई जाती है? तो ये आपको आना चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों में होती है एक तो मौसमी बेरोजगारी और दूसरी होती है अदृश्य बेरोजगारी, दोनों होते हैं, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट देखिए, किस संशोधन के द्वारा संविधान में समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता तथा राष्ट्र की एकता व अखंडता जैसे शब्द जोड़े गए थे? तो ये कौन सा संविधान संशोधन था? बयालीसवां, जिसे लघु संविधान भी बोला जाता है। अगला देखिए, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? तो बच्चों के लिए एक अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा होगी ऐसा बोला गया है। इसके लिए जो एज रखी गई है चौदह वर्ष तक, ठीक है, चौदह वर्ष तक, तभी बोलते हैं ना चौदह वर्ष से अगर कम आयु के बच्चों को अगर कोई काम करवाता है तो वो गैर कानूनी है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चौदह वर्ष। अगला देखिए, भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो एक समान सिविल संहिता का जो उल्लेख है वो बोला गया है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अनुच्छेद चौवालीस, और ये लागू है वर्तमान में गोवा में, गोवा राज्य में। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए उन व्यक्तियों में से जो कला, साहित्य, सामाजिक सेवा आदि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त हैं, निम्नलिखित में से कितने व्यक्तियों का नामांकन कर सकते हैं? तो राष्ट्रपति कितने लोगों को सेलेक्ट कर सकता है राज्यसभा के लिए? बारह लोगों को, ठीक है, और दो लोगों को लोकसभा के लिए भी मनोनीत कर सकता है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, क्लासिक पुस्तक लाइफ डिवाइन का लेखक निम्न में से कौन है? तो लाइफ डिवाइन नामक जो व्यक्ति जो पुस्तक लिखी थी उसको लिखने वाले व्यक्ति थे अरविंद घोष, ऑप्शन डी हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? तो गोबर गैस में पाए जाते हैं मुख्यतः मीथेन सी एच फोर। अगला देखिए, प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक होता है? तो प्राकृतिक रबड़ होता है आइसोप्रोपिन का बहुलक, ठीक है। जिसने साइंस पढ़ी है वो अच्छे से बताएंगे। ट्वेल्थ के लास्ट के चैप्टर में ये दिया गया है प्राकृतिक रबड़ वाला। अगला देखिए, वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती है? तो ये कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। वर्षा की बूंदें गोलाकार होने का कारण है पृष्ठ तनाव, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सतही तनाव भी होता है, और इसमें देखा जाए तो जो ऑप्शन दिए गए हैं बाकी तो सही नहीं है, ये केवल ऑप्शन ये होगा, ठीक है। सतही तनाव को ही पृष्ठ तनाव कहा जाता है। अगला देखिए, धान की फसल के जैव उर्वरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो जैव उर्वरक के रूप में धान के खेतों में यूज होता है नील हरित शैवाल, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है लखनऊ में। देखिए इसमें उत्तर प्रदेश के कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश कांस्टेबल जो हुआ था अभी प्रीवियस एग्जाम पिछले माह, उसमें से कुछ क्वेश्चन लिए हैं मैंने, ठीक है। अगला देखिए उनतीसवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश शैक्षणिक अनुसंधान एवं विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। नेक्स्ट देखिए, धुरिया लोक नृत्य है कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश की बात हो रही है यहाँ पे, धुरिया लोक नृत्य है बुंदेलखंड का, ऑप्शन बी। वैसे जी एस के क्वेश्चन भी हैं, ये पूछ लिया जा सकता है कभी भी, धुरिया लोक नृत्य कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश का है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? तो ये उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों के लिए सेम है, थारू जनजाति, जो कि दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। अगले देखिए, पुलिस अधिनियम की किस धारा में पुलिस अधिकारियों के कर्तव्यों का प्रावधान है? तो पुलिस अधिकारियों के कर्तव्यों का प्रावधान यह बताया गया है धारा तेईस में, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। एक हजार रुपये व पाँच सौ रुपये के नकली नोट बड़ी संख्या में बाजारों व बैंकों में पाए जा रहे हैं। जाली करेंसी नोटों के विरुद्ध कार्यवाही भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत की जाती है? मतलब जो जाली नोट हमारे बाजार में चलते हैं उन जाली नोटों के खिलाफ जो कार्रवाई होती है किस धारा में उसका वर्णन किया गया है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, धारा चार सौ नवासी क से धारा चार सौ नवासी र तक, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस मनाया जाता है पच्चीस जनवरी को, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पुलिस अफसर जनता के प्रति कैसा होना चाहिए? तो पुलिस अफसर जनता के, ये तो साइकोलॉजिकल क्वेश्चन आ गया, तो आपको बताना है इसमें सोच के बताना कि कैसा होना चाहिए एक पुलिस ऑफिसर। तो वो होना चाहिए जनता पुलिस को अपना हितैषी समझे, बिल्कुल सही है, जनता को उस पर विश्वास हो, जनता के मिलने के लिए हमेशा तैयार रहे, उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, उत्तराखंड कांस्टेबल भी जब आएगा वहाँ पे भी आपके लिए काम आएंगे क्वेश्चन। भारत में जी एस टी लागू करने का सुझाव किस समिति ने दिया था? तो जी एस टी की मैंने एक सेपरेट वीडियो दी थी, अगर नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए। विजय केलकर समिति ने भारत में जी एस टी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स लागू करने का सुझाव दिया था। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय है ऑप्शन सी जेनेवा में, ठीक है, ध्यान रखेंगे ऑप्शन सी। केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी संस्थान है भारत में कोलकाता में, ऑप्शन ए, क्योंकि पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक जूट होता है।
नेक्स्ट देखिए, भारत में चौदह सितंबर दो हज़ार सत्रह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व जापान के राष्ट्रपति शिंजो आबे ने किस स्थान पर पहली बुलेट ट्रेन परियोजना का शिलान्यास किया? तो पहली बुलेट ट्रेन परियोजना कहाँ पे होगी हमारी, ये पूछा जा रहा है डायरेक्टली क्वेश्चन में, गुजरात में, ठीक है, अहमदाबाद से मुंबई तक बनाई जाएगी ऐसा बोला जा रहा है। केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई ई रकम पोर्टल का संबंध किससे है? तो ई रकम पोर्टल का संबंध है फ्रेंड्स ऑप्शन ए कृषि उत्पादों की डायरेक्टली ऑनलाइन बिक्री, मतलब कृषि उत्पादकों को सीधे बाजार में वो बिक जाएंगे ऑनलाइन, ठीक है, तो इसके लिए बनाया गया है ई रकम पोर्टल। अगर देखिए सामान्य हिंदी आ गई है, अब सामान्य हिंदी के क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा शब्द सही है? तो शुद्ध शब्द का चयन करना है आपने इसमें से, ठीक है। अगर ध्यान से आप वर्ड्स को देखेंगे तो सबसे शुद्ध है इसमें ऑप्शन बी प्रादुर्भाव। नेक्स्ट देखिए, आली का पर्यायवाची क्या है? तो आली का पर्यायवाची होता है ऑप्शन डी, ये सभी होंगे इसमें, सखी, सहेली, भ्रमरी, ठीक है, सभी होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आरंभ से अंत तक को क्या कहेंगे? तो आरंभ से अंत तक क्या कहा जाता है? अधोपांत होता है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अधोपांत सी में है। जो मापा ना जा सके इसके लिए क्या होगा एक शब्द? तो अपरिमेय हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन डी। विलास में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो विलास, ठीक है, विलास बोलते हैं ना, विलास में कैसा प्रत्यय लगा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आस, ऑप्शन बी। बोली में कौन सा प्रत्यय है? तो बोली में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए, ई प्रत्यय लगे, बोल में ई जोड़ दिया हमने तो बोली हो गई। नेक्स्ट देखिए, अत्यंत का संधि विच्छेद क्या है? तो अत्यंत का संधि विच्छेद होगा ऑप्शन बी, अतिधन अंत। जगदीश में कौन सी संधि है? तो जगत धन ईश, तो जगदीश में कौन सी हो जाएगी? सिंपल है, इसमें हो जाएगी व्यंजन संधि, ऑप्शन बी में है व्यंजन संधि। आकृष्ट का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आकृष्ट का संधि विच्छेद हो जाएगा ऑप्शन बी, आकर्ष धन तो, आकृष्ट, ठीक है, ऑप्शन बी होगा इसका। साहित्य लहरी किसकी रचना है? देखिए मैंने हिंदी के प्रमुख साहित्यकार वाली सूची जो अभी प्लेलिस्ट थी वो शुरू कर दी है, वहाँ पे मैंने आपको बता दिया है साहित्य लहरी आ गया हमारा, कौन से कवि हैं इसके, आपको आना चाहिए इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा सूरदास, सूरदास की है साहित्य लहरी। नेक्स्ट देखिए, सूर साहित्य किसकी आलोचनात्मक कृति है? तो सूर साहित्य लिखी गई है सूरदास पे, लेकिन लिखा किसी और ने है, तो किसकी है ये आलोचनात्मक कृति? Option A Hazari Prasad Dwivedi. Next देखिए, आकाशदीप किसकी रचना है? तो आकाशदीप जो रचना है वो है जयशंकर प्रसाद की, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, परमास परमौषध का संधि विच्छेद क्या है? तो परमौषध कौन सा संधि हो गया इसमें? अगर परम धन औषध, इसको हम विच्छेद करते हैं संधि विच्छेद, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी परम औषध, ठीक है, परम औषध। अगला देखिए, सुरेंद्र में कौन सी संधि है? तो सूर्य धन इंद्र, आपने पढ़ा होगा सुरेंद्र, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, गुण संधि है इसमें, ठीक है। मनोज किसका पर्यायवाची शब्द है? तो दिए गए शब्दों में मनोज कामदेव का पर्यायवाची शब्द है, ऑप्शन बी हो जाएगा। हंसाना क्रिया कैसी क्रिया है? तो हंसाना, ठीक है, हंसाना क्रिया हो रही है किस पे ये पता नहीं चल रहा, हंसाना बोला जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो सिंपली कैसी हो जाएगी हंसाना क्रिया?
ये हो जाएगी प्रेरणार्थक। हंसाना ना, आप किसी को हंसा सकते हैं, आप प्रेरणा दे रहे हैं उसको, हंसाना। अगला देखिए, प्रेम सागर किस प्रकार के समास का उदाहरण है? तो प्रेम सागर में कौन सा समास होगा? देखिए समास की वीडियो मैंने आपको दी थी, अच्छे से सेपरेट वीडियो दी थी, मैं लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप देख लीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसमें हो जाएगा कर्मधारय, ठीक है, प्रेम का सागर। यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो यथा लगाए आगे से साफ पता चला, यथा जो शब्द है अव्ययी भाव है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका, अट्ठावन का हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अवरोध शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो अवरोध का विलोम क्या हो जाएगा? अगर ध्यान से देखिए ऑप्शन को तो इसका आंसर होगा अनअवरोध। जो आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द क्या है? तो आकाश में विचरण करने वाले जीव या पक्षी को बोला जाता है खेचर, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, <clears throat> अब उत्तराखंड का पोर्शन आ गया है यहाँ पे, उत्तराखंड का पोर्शन देखेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जनजाति कीरतपुर, मनेरा व गंडेश आदि क्षेत्रों में विशेष रूप से पाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महीगीर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सत्ताईस मार्च दो हज़ार पाँच को मिस इंडिया अर्थ दो हज़ार पाँच चुनी गई? तो उत्तराखंड से जुड़ी हुई है ये, कौन है? तो निहारिका सिंह, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कसार देवी मेला कहाँ पे लगता है? तो कसार देवी मेला आयोजित किया जाता है ऑप्शन बी अल्मोड़ा में। अगला है, युद्ध कौशल से संबंधित इडियाकोट का कौन सा नृत्य प्रसिद्ध है? तो इडियाकोट का जो नृत्य है युद्ध कौशल से संबंधित है ये, और ये है सराव नृत्य, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट देखिए, विष्णु के चौबीस अवतारों में से एक नरसिंह अवतार को समर्पित मंदिर राज्य में कहाँ पे है? तो उत्तराखंड में कहाँ पे ऐसा मंदिर, ये आपको बताना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भविष्य बद्री में है ये मंदिर। अगला है, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधानशाला कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है अल्मोड़ा में, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ बयानवे में गोरखा सेनापति और किस गढ़वाली राजा के मध्य श्रीनगर की संधि हुई थी? तो ये हुई थी राजा प्रद्युमन शाह, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। अगला देखिए, निम्न में से उत्तराखंड की रन ऑफ the river परिकल्पना पर आधारित अपने ढंग की पहली जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो रन ऑफ the river क्या होता है? सुरंग बनाकर नदी का पानी वहां से छोड़ा जाता है टरबाइन पे, ठीक है, इसको बोलते हैं run of the river technique. तो ये कौन सी परियोजना में सबसे पहले यूज किया गया इसका, ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा विष्णु प्रयाग परियोजना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, उत्तराखंड के जौनपुर जनजाति का उत्तराखंड के जौनपुर जनजाति क्षेत्र का मौड़ त्यौहार किससे संबंधित है? तो मौड़ त्यौहार जौनसारियों में प्रचलित है मेनली, ठीक है, जौनपुर टिहरी की बात हो रही है अभी। और ये किससे संबंधित है ये मैंने आपको बता दिया था, जौनसारी वाली जो वीडियो दी मैंने आपको वहाँ पे अच्छे से बताया था, मछली मारा जाता है इसमें, ठीक है, मौड़ त्यौहार में मुख्यतः। अगला देखिए, देहरादून में कितने प्रतिशत मडुआ की खेती होती है? तो देहरादून में लगभग बीस प्रतिशत मडुए की खेती होती है। कुंभ कल्याणी समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर है? तो कुंभ कल्याणी है अड़तीस सौ बीस मीटर की ऊंचाई पे। नेक्स्ट देखिए, टमटा सुधार सभा की स्थापना अल्मोड़ा में कब हुई थी? तो टमटा सुधार सभा ये अल्मोड़ा में स्थापित की गई उन्नीस सौ बारह में, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से माई इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो माई इंडिया जो पुस्तक लिखी थी वो लिखी थी जिम कार्बेट ने, ऑप्शन सी।
रविंद्रनाथ टैगोर के नाम से टैगोर टॉप कहाँ पे स्थित है राज्य में? तो राज्य में टैगोर टॉप भी है एक, ठीक है, नए क्वेश्चन मिल रहे हैं आज आपको इसमें। तो टैगोर टॉप जो स्थित है वो रामगढ़ में स्थित है, नैनीताल में। नेक्स्ट है देखिए, कब भिलंगना नदी से पानी विद्युत चालित मोटरों से खींचकर टिहरी नगर की जलापूर्ति व्यवस्था की गई? तो टिहरी में पानी की व्यवस्था है तो मोटर लगा गई, भिलंगना नदी का पानी खींचा गया उससे, ठीक है। ये कब शुरू हुई थी परियोजना? उन्नीस सौ पाँच में, ऑप्शन ए। उत्तराखंड में निम्न किस जिले की औसत वार्षिक वर्षा क्रमशः दो सौ बयालीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर है? तो काफ़ी ज़्यादा वर्षा की यहाँ पे बात हो रही है, तो ऐसा कौन सा जनपद है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा मसूरी में होती है इतनी वर्षा, देहरादून में भी होती है, नैनीताल में भी होती है। तो ये सभी हिल स्टेशन है और देहरादून में भी मसूरी का इफेक्ट पड़ने के कारण इतनी वर्षा होती ही है। तो इसका आंसर हो जाना चाहिए ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किस झील का रंग आकर्षक नीले रंग का है? तो नीले रंग की झील है इसमें से भेकताल, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला चाय उत्पादन हेतु प्रसिद्ध नहीं है? तो नहीं है बताना है आपने, ठीक है। तो अल्मोड़ा में होती है चाय, पौड़ी में होती है, नैनीताल में होती है, हरिद्वार नहीं होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला देखिए, उत्तराखंड से प्रथम महिला सैन्य अधिकारी कौन बनी? तो उत्तराखंड से पहली महिला सैन्य अधिकारी बनने का जो श्रेय है वो जाता है भावना गुरलानी को। अगला है, निम्न में से किस स्थान पर एक सौ पिचासी फुट ऊंचा बौद्ध स्तूप स्थापित है? तो देखिए, मैंने आपको बताया था देहरादून की जब हम बात कर रहे थे तो देहरादून स्थित जो पर्यटन स्थल वाली वीडियो दी थी मैंने, वहाँ पे आपको अच्छे से बताया था कि देहरादून में जो प्लेस है क्लेमन टाउन, बौद्धा टाउन भी बोला जाता है इसको, वहाँ पे काफ़ी लामा लोग रहते हैं, तिब्बत से आए हुए प्रवासी लामा, तो वहीं पे स्थित है एक सौ पिचासी फुट ऊंचा बौद्ध स्तूप। अगला क्वेश्चन है देखिए, डी ए वी कॉलेज की स्थापना सन उन्नीस सौ दो ईस्वी में किसने एक संस्कृत विद्यालय के रूप में की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ठाकुर पूर्ण सिंह नेगी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, नंदा देवी विहार कितने वर्ग किलोमीटर में फैला है? तो कितने स्क्वायर किमी में फैला है, ठीक है, नंदा देवी विहार। ये मैंने आपको जो विहार अभ्यारण्य वाली वीडियो दी थी ट्रिक के माध्यम से, उसमें भी बताया था। हर आपको अभ्यारण्य क्योंकि कम है राज्य में और राष्ट्रीय उद्यान, इनके आपको जो क्षेत्रफल है वो भी याद होने चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा छह सौ तीस वर्ग किमी, ऑप्शन बी। अगला देखिए, फूलों की घाटी को मेघदूत में किस नाम से संबोधित किया गया? तो कालिदास की रचना मेघदूतम, इसमें फूलों की घाटी को क्या बोला गया है? अलका, ठीक है, ऑप्शन ए। अगला देखिए, कन्हैया अष्टमी कौन सी जनजाति मनाती है? तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो कन्हैया अष्टमी का संबंध है थारू जनजाति से, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन से गीत प्रेमी गीत होते हैं? तो प्रेमी गीत कौन सा है इसमें से अगर ध्यान से देखें तो इसका सही आंसर हो जाएगा लामण गीत, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, हेमकुंड में संत सोहन सिंह ने गुरुद्वारे की स्थापना कब की थी? तो हेमकुंड साहिब, ठीक है, जिसकी स्थापना, जिसकी नींव डाली थी संत सोहन सिंह ने वहाँ पे गुरुद्वारा बना के, कौन से सन में ये हुआ था? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ छत्तीस। मैंने एम सी क्यूज वाली वीडियोज में आपको पता है उत्तराखंड की। टनकपुर नगर की स्थापना कब हुई थी? तो टनकपुर जिसका ओल्ड नेम था ग्रास्टिनगंज, इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स अट्ठारह सौ अस्सी में, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट देखिए, उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर कौन सी घाटी स्थित है? तो उत्तरकाशी और हिमाचल की सीमा पर घाटी है माझी वन की फूल घाटी, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, जिल हिज के कौन से दिन उत्तराखंड में पैगंबर इब्राहिम की याद में मनाए जाने वाला पर्व ईद उल जुहा बकरीद मनाया जाता है? ठीक है, तो ई जो हमारा ये मुस्लिमों का एक पवित्र त्यौहार है ईद उल जुहा, बकरी ईद भी बोलते हैं इसको, ठीक है, तो ये कौन से पैगंबर की याद में मनाया जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दसवें। ठीक है, दसवें पैगंबर थे वो पैगंबर इब्राहिम। नेक्स्ट देखिए, पवार वंशीय शासक मानशाह का सत्तारोहण कब हुआ था? तो मानशाह गद्दी पर कब बैठा, उसका राज्यारोहण कब हुआ, डायरेक्टली क्वेश्चन में पूछा गया था। तो इसका आंसर है पंद्रह सौ इक्यानवे। नेक्स्ट देखिए, गुंजन के रचयिता कौन है? तो गुंजन नामक जो रचना है इसकी रचना किसने की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत, ऑप्शन बी। अगला देखिए, विश्व की आदिम जनजाति में से एक वनराजी जाति के निर्वाचित प्रथम निर्दलीय विधायक कौन थे? तो ये कीर्तिमान बनाया था धारचूला सीट जब रिजर्व हुई थी एस टी सीट के लिए, तो वहाँ पे राजी जनजाति के विधायक गगन सिंह रजवार, जो कि दो बार लगातार निर्वाचित हुए थे। ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, आपदा न्यूनीकरण एवं प्रबंध केंद्र राज्य में कहाँ स्थित है? तो आपदा न्यूनीकरण जो है वो है स्थित देहरादून में। आदमी जो मछुआरा नहीं था, इस नाटक के नाटककार कौन है? तो आदमी जो मछुआरा नहीं था, देखिए नई नई क्वेश्चन आज आपको देखने को मिल रहे हैं, नए नए क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा मृणाल पांडे ने लिखा है ये। ठीक है, अगला देखिए, मधुमक्खी पालन की चौबीस औद्योगिक इकाइयाँ कहाँ पे स्थित है? तो मधुमक्खी पालन की जो चौबीस औद्योगिक इकाइयाँ लगी हुई है राज्य में, वो भवाली नामक प्लेस पे लगी है। ठीक है, भवाली हल्द्वानी में। अगला देखिए, उन पचास गढ़वाल राइफल की स्थापना कब हुई थी? तो उनचास गढ़वाल राइफल्स की स्थापना की गई थी, इसका सन था उन्नीस सौ एक, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ एक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, थुलमा टुमकर चुटका नाम से ऊनी वस्त्र किस जनजाति की स्त्रियां बनाती हैं? तो ये मैंने आपको बताया था, ये सभी चीज़ें, ये सभी ऊनी वस्त्र किस में बनाए जाते हैं? जाड़ जनजाति में। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी मुख्य फसल है राज्य की? ठीक है, ध्यान रखेंगे राज्य की बात हो रही है, उत्तराखंड की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं? तो मडुआ है, दालें भी होती हैं यहाँ पे, और मक्का भी होता है, तो उपयुक्त तो सभी होगा इसका ऑप्शन डी। अगला देखिए, उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब किया गया? तो उत्तराखंड में अल्पसंख्यक जो माइनॉरिटीज कमीशन है इसका गठन हुआ था, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सत्ताईस मई दो हज़ार तीन। लास्ट क्वेश्चन है आज के इस मॉडल पेपर का कि सुरेंद्र सिंह कनवासी किस खेल से संबंधित है? तो सुरेंद्र सिंह कनवासी का संबंध है नौकायान से। ठीक है, ध्यान रखेंगे, नौका दौड़ या नौकायान से मैं पार्टिसिपेट करते हैं ये, तो ये हो गया इसका आंसर ऑप्शन डी।
तो फ्रेंड्स ये था forest guard model paper eight, जिसमें आज मैंने इंक्लूड किए थे यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो एग्जाम होता है वहाँ से जीएस के और हिंदी के क्वेश्चन लिए, और उत्तराखंड के क्वेश्चन मैंने काफ़ी मुश्किल से और कुछ यूनिक क्वेश्चन देने की आपको कोशिश की। तो वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो शेयर करें, लाइक करें, और देखिए कोई त्रुटि हुई है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं ताकि नेक्स्ट वीडियो में उसका करेक्शन हो सके। So friends thank you for watching, please do like and share, और चैनल के साथ बने रहें। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से अपना ध्यान रखें, पढ़ाई करें, फिजिकल का भी एफर्ट करें फॉरेस्ट गार्ड के लिए, क्योंकि जल्दी फिजिकल होगा इसका, और अच्छे से अपनी सेहत का भी ध्यान रखें क्योंकि मौसम काफ़ी ख़राब है। इसी आशा के साथ मिलूंगा अगली बार, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।